हेलो, गुड मॉनिंग दोस्तों, आठ मार्श 2019 की पली सब डिटर स्रीज में आपका स्वागत है, चलते हैं आज की हमारी न्यूस डिसकेशन की तरफ, आज की इस डिसकेशन में हम मैंनली न्यूस है वो ही कवर करेंगे, क्यूसंस आज हम कवर नहीं कर बाएंगे, तो क्यूसं समकल है कल की डिसकेशन में, क्योंकि आज कल और आज की दोनों की न्यूस है में आपके कवर कर रहे हैं, पहला जो हमारा आर्टिकल आया है, वो आया है TMA स्कीम, यानि की ट्रांस्पोर्ट एंड मार्केटिंग एसेशन स्कीम, है किसले स्कीम, इसके वारे हम जानते हैं, दे मिनिष्टिक जो कोष्ट है, वो काफी ज़्यदा है, कंपेर टू गरे हम अधर गंडीज को, इसलिए कि हैं, गोवर्मेंट ने भी डिसाइड किया है, जो कि कोमेर्स मिनिष्टिक के डिपार्टमेंट, जिसका नाम है डिपार्टमेंट आप कोमेर्स, और उसी ने, उसका फ इसकीम है, वो लेगी है, मतलब इसपेसली जो अगरिकल्टर प्रोडेक्ट है, इनके ट्रांसपोर्ट के लिए इसकीम है, वो आई है, अब देखो, बात के हैंज़ा मैंने आपको बताया था, कि एगर ट्रांसपोर्ट सेक्टर की हाईर कोष्ट होती है, तो सबजियां वग इसकीम है, और इसी के साथ ये गोवर्मेंट की जो फोरेंट ट्रेड पोलिशी की 2015 से बीस, उसी में एक एहम रोल भी अपना निभाएगी, तो ये थी ट्रांसपोर्ट एंड मार्केटिंग एसेजन स्कीम, नेक्स जो हमारा आर्टिकल है, वो अह है, अल नगा है, एकसेज वो इंडिया, यहनि भारत और ओमान के बीच के है, तो यह आपको धान में रखना है, कि अल नगा एकसेज है, वो भारत और ओमान के बीच में की जाती है, बस इतना ही है, मारे लिप होत है, बाकि इस पास दिया गया है, कि 2019 में जो मलभी इस पार होने वाली है, वो ओमान के वो की जाननी है, तो कोई UPS यह से तो नहीं पूछे, बस में सदफ फोलोङंग में के बार मैं भी UPS से पूछ लेती है, तो मैं पताऊ ना चाहिए, कि अलगा एक्सेज है, वो किस किस के बीस में होती है, नेक्स जो आर्टिकल है काफी इंपोरेंट आर्टिकल है यह है वर्ड एर क्वालिटी रिपोर्ट 2018 कि बेद 2018 में एर की क्वालिटी कैसे रही है वर्ड गी टॉप से टीजी देखो वसे इंडिया के तो इसमें हालत बहुत ज़्यादा खराब है वो बताईगी है सबसे पहली बात यह कि किसके दोरा है जरी क्या जाता है यह क्या जाता है आई क्यू अ एर बज्र और इस तेसे के साथ घृंड गृीट सुट को अपके लिए इंडक्या लीचात में, अब आप अधको इंडिया के बात आप पर में लुप कर आदि उम्बर पे गुर्गाओं इसके बाद में घाज्याबाद है पिर तीसे नंमर पे देखा जाए तो अलो रोड में तो पाकिस्तान के city यह और इसके बाद में इंडिया की फ्रीदाबाद आ रहे है भिवाडी आ रहे है नोड़ आ रहे है प्रक्टना आ रहे है लकणवार तो इंडिया क कि अधार पर यह basically यह pollution को count हो कह जाता है कि भाई PM 2.5 है उसकी density कैसी है कितने अभी वो air value है उसके basis पर index हो जारी किया जाता है तो UPSC पूछ सकती है कि CO2 के basis पर air quality index है जो air quality रिपोर्ट हो जारी किया जाती है यह फिर ammonia के basis पर जारी किया जाती है यह फिर NO2 अगरा तो नहीं एसा कुछ नहीं है PM 2.5 के basis पर ही basically यह record हो तियार किया जाता है अब देखो कुछ और fact हम यहां पर देखते हैं जैसे कि इस report में लगबग 3000 CT को survey है वो क्या गया है और क्या सामने आया कि 40% CT ऐसी है जिन में डबलो एचो का जो guideline है जो डबलो तक जो standard है कि भाई जो air quality है वो basically जैसे डबलो एचो के standard ही है कि PM 2.5 की जो मार्चा है ना एर में वो एक एर क्यूब एक मिटर क्यूब मलब एक मिटर क्यूब वाला जो area है उसमें 10 micrograms जदा नहीं होनी चीए जबकि तो सारी city है 64% जो city है उनमें तो 10% से भी क्या बहुत ज़्यादा जार ग्रम सो से भी ज बहुत आगे जा चुकी है कि इंडिया की बात करें तो साथ city है pollution के मामल में टोप 10 के अंदर चाइना की एक है पाकिस्तान की दो है इंडिया का जो गुडगा हुए वह नमर वन में पुरा है pollution के मामले में इसके बाद में गाजियाबाद रहा है इसके आद में बिवाडी वगरा वगरा एक चीज यहां पर आपको भी धान रखना है अगर हम बात करें एक capital के मामले में keyword की सबसे टौप ड़राट चेपिटल को रही है तो वो रहिए इस बाद दिली यह आपको धान में रखना है कि दिली के अगर capital की बात करें हो लो र्वराद में तो नमबर वन पे इंडिया की capital नहीं दे लिए है वो top polluted में रही है इसके साथ ही यह दियागा कि top 30 जो polluted cities है उसमें से बाइस cities तो के लिए इंडिया की है बागी 5 चाइना की है दो पाकिसान की है और एक बांगलादेस की तो देखो ऐसा सारा fact तो आपको यादनी होगा बट कु देखो चाइना की हालत थी 2013 में वो इंडिया की ज़री कुछ ज़्यादा खराब थी उस टाइम पे चाइना की 2013 में हालत ये थी कि वहाँ पे pollution चाइना की top सारी cities उसी में आ थी polluted मे बट उसके बाद चाइना ने काफी सारे स्टेव उट है और अगर आज देखा जाए तो आ हमने बात करें क्योंकि चाइना ने काफी सारे स्टेव उठाई है तो देखो अभी यह सही समय आ गया है कि हमें भी पॉलिशन को लेकि अवेर होना चाहिए और गोवर्मेंट को और जन्ता को इस हमें कड़े से कड़े कड़े कदम में वो उठाने चाहिए इसके साथ ही हम द 1997 में क्या हुआ था कि United Nation जो इंटरनेशन ड्रक्स कंट्रोल प्रोग्राम था ना वो और इसी के साथ ही United Nation का एक और डिविजन थी इसका नाम था Crime Prevention and Crime Justice इन दोनों ही डिविजन ने मिलके यहनी कि UN, DCP और इसी के साथ ही UN, CP, CJD इन दोनों ने मिलके basically United Nation Office on Drugs and Crime का निर्मान है वो क्या था क्यों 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 देखो ओल और में जो द्रक्स के जो Crime होते है मैं लिए FM वगरा के अगर हम बात करें वो लगा था बढ़ते जा रहे थे इसमंगले में वगरा तो उन सब को न्यूज में क्यों आया न्यूज में इसलिए आया है कि इसने जो UNODC है न इसने भी यह कहा है कि भाई साउत इंडिया के अगर हम बात करें तो इंडिया की रास्ते से काफिजदा स्मगलिंग है वो हो रही है अफिम की यह बैसिकली कंटेक्स आपको मोटा मोटा मैंने बता दिया कि इंडिया है वो इंडिया के लिक तरीके से हबसा बनता हुआ जा रहा है अब देखो आपने दो वर्ल्ड नुश्वर में काफी सुने हुए एक तो सुना होगा आपने अफकानेस्तान और पाकिस्तान ये चांद ये दिखते हैं इसलिए इनको गॉल्डन क्रिश्ट के नाम से जाना जाते हैं फिर एक दर बात करें साओ एसिया में प्रोबर तो यहां पे आता है इंडिया के पास में आती है एक तो आता है मैंनमर आता है इसके और धाइलेंड आता है लावस वाता और वियतनाम यह चार कंटीज मिलके बनाती है गोल्डन ट्रेंगल यहां पर फिर्म का काफी ज़्यादा यह लीगल ट्रेड है यहां बोल सकते हैं कि इनलगी स्मगलिंग होती है अब देखो आप एक चीज़ देख सकते हो कि इन दोनों के बीच में इंड ओडिसी ने कहा है कि साउत एसिया में जो इंटरनेट है ना उसकी हेल्प से क्रिप्टो क्रेंस का यूज किया जा रहा है और डार्क नेट पे काफी इलिगल तरीके से जो अफिम वगर है वो खरीदी बेची जा रही है और यह रास्ता जो इंडिया के रास्ता से होके नेक्स जो हमारा आर्टिकल हुआ है लंदन पेसेंट को लेकिंग देखो लंदन पेसेंट या आपको उपे सी पूछ सकते हैं अब भी बर्लिन पेसेंट खर इतना इंपोरेंट नहीं है बट फिर भी के बार उपे सी काफ़े सिंपल क्यूशन पूछ लेती है अभी लंदन क का एक परसंद था जिसको HIV का ट्रीटमेंट है वो क्या गया है कंप्लीड तरीके से उसका जो बोन मेरू है वो ट्रांस्पलेंट की गई है तो यह टेक्निक है यह आपको धानम रखनी है कि CCR5-DELTA-32 टेक्निक यह एक चुली HIV-AIDS के मलब हम बोल सकते हैं कि ट्रीटमेंट के लिए तो अभी यह treatment है यह method है यूज किया गया है CCR-DELTA-32 टेक्निक और इसकी हेल्प से जो लंदन में पेसेंट था HIV का उसको भी ठीक हो क्या गया है तो उस पेसेंट का नाम रखा गया है आपे लंदन पेसेंट इसके साथ ही एक और है बल्लीन पेसेंट बल्लीन है कि यह विश्वय का पहला ऐसा व्यक्ति है जिसने एट से HIV से complete तरीक से चुटकरा पा लिया है तो उसी को भी एक नाम दिया गया है तो यह हमें थोडा दान में रखना है नेक्स वह हमार आर्टीकल है वो है नेशनल सेंटर फॉर गूड्स गवर्नेंट इसके साथ ही इसे के साथ इंडियन इंस्टुट बूर्परेट अफेर इन दोनों के बीच में M.U. Center वो है किसलिए Good Governance को पर्मोट करने के लिए अब है कहें Good Governance Center वो हम देखते हैं देखो Government of India के द्वारा इसको सेट अप किया गया था एक Agency के दोर पे Department of Administrative Reform and Public Revance जो आता है Ministry of Personal, Public Revance and Pensions के अंतरकत तो यह आपको धार में रखना है कि कौन सी Ministry के अंतरकत है वो आ रहा है इसका काम के इस सेंटर काम ही है कि हमारे देख में जो Governance है इसको इंप्रूव करना और जो Governance के साथ जो Public Policy है, Government की जो Governance होगी इसमे जो Capacity Building की तरह फोकस करना नए जो Innovations है उनकी तरह फोकस करना यह सारा काम में जो Governance को इंप्रूव करने के लिए जो भी Issues है उनसे चलेंज है उनसे निपटने के लिए यह जो Center है वो बनाए गया है Next of our article है वो है PMBJP यह प्रधान मंत्री भारतिय जन उस्दी प्रियोजना को लेकि इसका में मोटो यह है कि हमारे देश में जो गरीब लोग है यह फिर आम जनता है उनको affordable rate पर शस्ती rate पर अच्छी medicine है वो मिल सके खहां पर इसके लिए government के जगए जगा जगा इस्टोर है जिनका नाम है जन उस्दी के अंदर तो भारत में जगए जगए जगा जगए जगए जन उस्दी के अंदर के अंदर खोल रखें अभी जनोस्ति के अंदर ना इन्हीं ओस्ति के अंदर पर गवर्मेंट है वह सस्ती रेट में अफोर्डिब और अच्छी जो मेडिशन है वह प्रोइड करवाएगी ताकि हेल्स सेक्टर को और जिदा इंप्रूव है वह क्या जासकी इसके साथ यहां प क्रोशिन टेबलेट है वह मालों एक एक एक्स वाइज जेट साल से बनी है अब बाकिये अकर सरदत की टेबलेट है वो भी ओबिसली सेमी साल से बने गिया है होता क्या है कि जो बड़ी-बड़ी कंपनिया होती है यह परचार परशार के लिए और कहीं ना कहीं में दूसरे से एक दो और सोल्ट को थोड़ा एर्डेट्यों और फिर जो कोस्ट जो बहुत में बढ़ा देती है जिपकी फुरॉब्ला होता है वह बेशिक साही तो जो बेशिक फॉर्मला यूज की चारीटिग वगरा ण होती नहीं रिञा सी नर्मलच सी बात है तो वह सश्ती रहती है बाकिकर कम्पनियां उसमें थोड़ा इधर उटपटांग कर रही है उसमें कुछ एड़ कर रही है अपनी मार्केटिंग के लिए वो पैकिंग भढ़ा देती है थोड़ी वगरा वगरा कुछ डिजैन कर देती है तो वो medicine काफी महांगी मिलती है तो गुवर्मेंट फोकर्स कती है मैसा कि जनुरी के नहीं कि जो जन्यून मेडिसीन है वो ही लोगों को मिलें ये सस्ती भी होती है और एफेक्टिव भी काफी अच्छी होती है तो इसके लिए गुवर्मेंट के दोरा भारतिय जनोस्दी सेंटर जगा-जगा के अंदर खोले खेंगे और वहीं पे जन्रोंस्दी प्योजना के त्रीजफ एप फो उठाया गया है नग्सís आर्टिकल में इशनल एकोनोमिक ट्रास-फॉनेशन प्रोजेक्ट यह आपको इदान में डखना है कि नेसनल र खोन्सर्मेंट प्रोजेक्ट है support है वो दे रहे हैं देखो government ने rule area के development के लिए national rural life hood project start किया था अब यह basically जो mission था यह जो project था लाइविड mission लाइविड प्रोजेक्ट नहीं एन आर एलबी यह 500 million dollar का mission था इसमें जो 250 million मलब आदे जो पैसे हैं वो तो development या AIB UPC कर से भी option हमें दे सकती हैं इसका काम कहें तो कि इसका काम यह इस project के तरू कि हमारे देश में जो rule area कि जो economy है चाहे उसमें man हो या woman हो उनको empower करना उनको में अंदर economic resources generate करना चाहे आप देख़े आप काफी woman empowerment भी यूज कर सकते हो तो यह rule area के अंदर man and woman दोनों जाती है तो woman का भी development करना है man का भी करना है अब household के थिरू भी कर सकते हो या फिर उनको कुछ economic resources ब्रवाइड करवा के भी कोई भी method ऐसा हो सकता है जिसकी help से उनकी economic transformation हो की जासके नेक्स एक छोटा सा आर्टिकल है बेर काफी important है वो है बोलो application को लखें देखो जो बोलो application है यह Google का एक application है Google ने भी इसको launch किया है इसका motto यह है कि हमारे देश करना की जो primary और जो हम बात करें आप पर primary class के जो बच्चे हैं उनको Hindi और English language हो easily सिखे जासके इसमें होगा क्या इसमें text to speech का option होगा और speech to text का भी option होगा तो बच्चे आराम से कहानिया वगरा है वो सब यहाँ पे सुन सकते हैं आपस में जो भी उनको कुछ issues वगरा हो तो वो Hindi से English, English, Hindi वगरा सीख सकते हैं तो उसके लिए application है वो start किया गया है तो यह आपको दहान में रखना है बोलो application है वो किसका है गूगल का है तो देखो यह थी आज की मारे discussion फिल भी एक दो दूने वह रहागी है तो उनको हम कल की discussion में cover कर लेंगे तो फिलाल इतना है तो thank you thank you very much for discussion